एक बहुत ही सुन्दर घटना हुई थी, रामायन में, राम, उनके जीवन में अनेक दुर्भाग की पून घटना हुई, वो एक राजा है, किसी कारण से वो अपना राज गवाँ देते हैं, या वो उसे त्याग देते हैं, या जैसा भी हुआ हूँ, या धोखा देकर उन्हें निकाल दिया गया, या वो इतने शालीन है कि उन्होंने विरोध नहीं किया, और वो जंगल में जाकर रहते हैं, कठिना इसके बाद रावन उनकी पत्नी का अपहरण कर लेता है और फिर अपनी पत्नी के प्रती प्रेम उनके खो जाने से हुई पीड़ा और उनके साथ क्या हो रहा है इस चिंता के कारण वो दक्षन भारत तक चलते हुए जाते हैं तमिल लोगों की सेना इकठा करते हैं हाँ तमिल नाडू में और कौन था और फिर वो श्री लंका जाकर युद्ध छेड़ देते हैं युद्ध में रावन को हराते हैं उसे मा डालते हैं जैसा कि आप सब जानते हैं रावन के दस सिर थे आप एक सिर से परिशान हैं उसके पास दस थे तो राम को दस बार वद करना पड़ा ताकि उसे मारा जा सके युद्ध में जीत हुई और वो अयोध्या वापस आ रहे हैं राम तै करते हैं वो कहते हैं मैं वापस राज में नहीं जाना चाहता है मैं हिमालाय में जाकर अगस्ट मुनी की गुफा में कुछ समय बिताना चाहता हूँ ताकि अपने हाथों हुए पाप का प्रायस्चित कर सकूँ मैंने एक ऐसे व्यक्ति की हत्या की हैं जो धर्म परायन था शिव का महान भक्त था बहुत बड़ा ज्यानी था एक महान राजा था एक दयालू व्यक्ति था बाकि लोग हैरान रह गए लक्षमन उनके छोटे भाई बोले आप क्या बात कर रहे हैं रावन ने आपकी पत्नी का अपहरंड किया था राम ने कहा वो दूसरे नौ सिरों का काम था उसके नौ सिरों में लालच, जलन, वासना वगेरा भरे थे लेकिन एक सिर ऐसा था जिसमें विवेक, ज्यान, धार्मिक्ता और भक्ति थे मुझे अफसोस है उस सिर को काटने का मेरा बस चलता, तो मैं उस सिर को छोड़ देता रावन को मारता नहीं, लेकिन ऐसा करने का कोई तरीका नहीं था इसलिए मुझे उसे मारना पड़ा पर अब मुझे बहुत पच्चतावा हो रहा है उस एक सिर को काटने का इसमें आपको ये बताने की कोशिश हो रही है कि आप सभी के पास दस या अधिक सिर हैं हर तरह की चीज़ें क्या आप देखते हैं किसे दिन आपके सिर में लालच है, किसे दिन जलन है, किसे दिन नफरत है, किसे दिन प्यार, किसे दिन सुन्दरता, किसे दिन बतसूरती या एक दिन में आप सभी चीजों से गुजरते हैं अगर मैंने आपको जलन वाले पल में देखा तो मैं कहूंगा ये जलन खोर है अगर मैंने आपको लालच वाले पल में देखा तो मैं कहूंगा ये लालची है अगर मैंने आपको नफरत वाले पल में देखा तो मैं कहूंगा ये नफरत से भरा है अगर मैंने आपको वास्टना वाले पल में देखा तो मैं कहूंगा ये वास्टना से भरा है नहीं, नहीं, हर किसी के पास दस्य अधिक सिर होते हैं अलग-अलग समय पर, अलग-अलग सिर काम कर रहे हैं लेकिन हर किसी के पास कम से कम एक सिर होता है जो प्यार, सुन्दर्ता, उदार्ता और करुणा वाला होता है कम से कम एक ऐसा सिर होता ही है तो आप अपने जीवन में सबसे बड़ी भूल ये करते हैं कि किसी गुण को पहचानने और उसकी आलोचना करने की बजाए आप व्यक्ति की आलोचना करने लगते हैं राम यही कहने की कोशिश कर रहे हैं उसने बहुत सारी बुरी चीजें की लेकिन कोई बात नहीं, वो उसके दूसरे नौसिर थे लेकिन उस एक सिर में मुझे बहुत सी संभावनाय दिखी लेकिन दुरभाग के से मुझे उसे काटना पड़ा मैं चाहता हूँ कि आप सभी इस बुनियादी नियम का पालन करें आश्रम में या आप चाहें जहां कहीं भी हो अगर आपको किसी में कुछ गलत दिखे तो हम केवल उस गलती के आलोचना करेंगे उस व्यक्ती की नहीं जब आप दूसरों के साथ ऐसा करेंगे तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा ये तै करने की कोई जरूरत नहीं है कि मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ या मैं तो ऐसा ही हूँ हाँ, कुछ पलो में आप वैसे रहे हैं कुछ पलो में आप एक भयानक प्राणी रहे हैं कुछ पलो में आप बहुत सुन्दर रहे हैं कुछ पलो में आप बदसूरत रहें कुछ पलो में आप कमाल के रहें अगर आप संभावना को मजबूत नहीं बनाते और उसे दूर नहीं करते जो आपकी संभावना में बाधा डालता है तो आप आध्यात्मिक साधक नहीं है वो अच्छी नहीं है, वो अच्छी नहीं है, वो अच्छा नहीं है, वो ठीक नहीं है और यहां कुछ लोग हैं, जिनसे आपका परिचय अभी नहीं हुआ है वो सभी सुन्दर है आप बस धार्णा ही बनाते रहेंगे वरना आप किसी को जितना ज्यादा जानते हैं प्यार और करुणा उतनी ज्यादा होनी चाहिए क्योंकि अब आप उनके संघर्षों और समस्याओं को जानते हैं और अचानक आपको पता चल जाता है कि वो भी उतने ही मानवी हैं जितने की आप हैं राम एक ऐसे इंसान की हत्या के लिए प्रायश्चित कर रहे हैं जिसने उनकी पत्नी का अपरण किया और बहुत से बुरे काम किये लेकिन राम अब भी इस बात को पहचान रहे हैं उसका एक सिर्था जो बहुत सुन्दर था मुझे उसे नहीं काटना चाहिए था ये इंसान बहुत बड़ा ज्यानी है इसलिए उनकी पूजा की जाती है हर समझदार व्यक्ती ऐसा ही होता है एक गुलाब के पौधे को देखकर हम इसे गुलाब का पौधा कहते हैं बताईए उसमें गुलाब ज्यादा है या काटे ज्यादा है काटे ज्याता है लेकिन फिर भी हम उसे गुलाब का पौधा कहते हैं क्योंकि हम सुन्दर्ता को पहचानते हैं शायद एक ही गुलाब है और हजारों काटे हैं लेकिन फिर भी हम उसे गुलाप का पौधा कहते हैं. अगर आप आम का पेड़ देखते हैं, उसमें आम अधिक हैं या पत्ते? बेशक पत्ते ही अधिक हैं? हम उसे पत्तों का पेड़ नहीं, आम का पेड़ कहते हैं. क्योंकि हम उससे टपकने वाली मिठास को पहचानते हैं, वो मिठास से भरी बूंदें, पत्तों से भरा पेड़, पर वो एक आम, वाह, आम का पेड़, हम लोगों में इसे क्यों नहीं देखते हैं? अगर मिठास की एक भी बूंद हो, क्या आपने कोई ऐसा इंसान देखा है जिसमें मिठास की एक भी बूंद ना हो? देखा है आपने? तो कृपया ये करें अपने आसपास के सभी लोगों में जिनके साथ आप रोज काम करते हैं जिनके साथ आप रगड़ खाते रहते हैं कंदे रगड़ना नहीं आप समझ गए होंगे बस इतना कीजिए वो सभी लोग वो घटिया आदमी ये बुरी औरत देखिए कि क्या आप इन में मिठास की उसे एक बूंद को पहचान सकते क्योंकि अगर आप उसे नहीं पहचान सकते तो वो आपके भीतर भी प्रकट नहीं होगी आपको ये जान लेना चाहिए आपको दूसरों के भीतर जो बुरी बातें दिखती हैं वही बातें आपके भीतर भी जलकेंगी इसका अर्थ ये नहीं है कि आपको हर चीज से नजर फेर लेनी चाहिए नहीं हम पेड़ पर पत्ते देखते हैं गुलाब के पौधे में काटे देखते हैं लेकिन हम पहचान देते हैं फूल और फल को हमें बस यही करना है